रोजगार समाचार में दिल्ली सबऑर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन बोर्ड द्वारा सात हजार से भी अधिक पदों पर भर्ती निकाली गई है, जिनमें ट्रेड Graduate Teacher के लिए 5118 पद, Multi Tasking Staff के लिए पाँच सौ सड़सठ पद और Nursing Officer, Pharmacist, Cook और अन्य के लिए अठारह सौ छियानवे पद शामिल हैं। आवेदन प्रक्रिया 8 फरवरी से शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 8 मार्च 2024 है। आवेदन के लिए इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट dsssb.delhi.gov.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आइए बात करते हैं इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों से क्या आवेदन शुल्क लिए जाएंगे। तो जो भी उम्मीदवार सामान्य, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस श्रेणी से अपना संबंध रखते हैं उन्हें आवेदन शुल्क के रूप में 100 रुपए देने होंगे। वहीं जो उम्मीदवार अपना संबंध एससी एसटी वर्ग से रखते हैं या अन्य आरक्षित वर्ग से हैं उनके लिए आवेदन निःशुल्क है। आगे बात करें उम्मीदवारों के शैक्षणिक योग्यता के बारे में, तो यहाँ अलग-अलग पदों के लिए अलग-अलग शैक्षणिक योग्यताएं निर्धारित की गई है। तो जो भी उम्मीदवार जिस भी पद के लिए आवेदन कर रहे हैं उसकी शैक्षणिक योग्यताएं एक बार इसके नोटिफिकेशन में जरूर देख लें। इसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। चलिए अब जानते हैं उम्मीदवारों के इन पदों पर उम्र सीमा क्या होनी चाहिए। तो यहाँ भी कुछ पदों के लिए उम्र सीमा 18 से 27 वर्ष तक निर्धारित की गई है, तो कुछ पदों के लिए अधिकतम उम्र सीमा 32 वर्ष निर्धारित की गई है। हालांकि जो उम्मीदवार आरक्षित वर्ग से हैं उन्हें इसमें छूट दिए जाएंगे। इससे संबंधित विशेष जानकारी के लिए भी आप एक बार इसके नोटिफिकेशन को देख लें। आइए अब जानते हैं उम्मीदवारों को इन पदों पर मिलने वाले वेतन के बारे में। तो यहाँ भी अलग-अलग पदों के लिए अलग-अलग वेतन दिए जाएंगे, जो चौवालीस हजार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हजार चार सौ रुपये तक हो सकते हैं। इसकी जानकारी भी आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगी। आगे चयन प्रक्रिया, परीक्षा पैटर्न से संबंधित जानकारी भी इसके अधिसूचना में देख लें। चलिए अब आखिरी में हम बात करते हैं इन पदों के लिए उम्मीदवार कैसे आवेदन कर सकते हैं। लेकिन आवेदन करने से पहले इस भर्ती से संबंधित विस्तृत जानकारी के लिए नोटिफिकेशन पढ़ना जरूरी है। उसके बाद इसके आधिकारिक वेबसाइट पर आए। यहाँ आने के बाद दिए गए संबंधित लिंक पर क्लिक करें। उसके बाद रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू करें। खुद को रजिस्टर्ड करने के बाद आवेदन की प्रक्रिया शुरू करें। यहाँ मांगे जा रहे सभी जरूरी जानकारी को भरें, जरूरी दस्तावेजों को अपलोड करें। आपके आवेदन पूरे हो जाएंगे। फिर इसे सबमिट कर दें, आपके आवेदन पूरे हो जाएंगे। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।